टिमसी सांसट महवा मोहितरा पैसे लेकर संसट में सवाल पूछने वाले मामले में मुश्किल में फस गई है उनकी संसट की सदसता ही संकट में फस्ती दिखाई दे रही है आज संसट की ethics committee ने इस मामले में चर्चा की कमेटी की ओर से महुबा को संसद से निश्कासद करने की सिफारिश भी की गई थी लेकिन कई सदस्य इस रिपोर्ट के खिलाफ थे जिसके बाद एथिक्स कमेटी में सदस्यों के बीज वोटिंग भी कराए गई कमीटी में छे मेंबर्स ने महवा को लोगसभा से निश्कासत करने के लिए वोट किया जबकि चार मेंबर्स ने इसके विपक्ष में वोट किया कॉंग्रेस सांसत परनीत कौर ने भी रिपोर्ट के समर्थन में ही वोटिंग की एथिक्स कमीटी में कुल 15 सदस से हैं जिसमें विजेपी के साथ कॉंग्रेस के तीन और बसपा शिफसीना, YSR, कॉंग्रेस पार्टी, CPM और GDU के एक एक सदस से शामिल है कमीटी की एधिक्ष विजेपी सांसत विनोत सोन कर है अब एथिक्स कमीटी ये रिपोर्ट शुकरवार 10 नवंबर को लोगसभाय स्पीकर ओम बिडला को सौपेगी दावा किया जा रहा है कि कमीटी ने अपनी रिपोर्ट में महुवा मोहित्रा के आच्रण पर सवाल खड़े किये है उधर एथिक्स कमीटी की रिपोर्ट लीक होने पर महुवा मोहित्रा रही लोगसभाय स्पीकर ओम बिडला को पत्र लिकर शिकायद दर्च कराई महुवा ने कहा कि एक प्राइवेट न्यूज चैनल ने कमीटी की रिपोर्ट पबलिश कर दी ये लोगसभा के नियमों का उलंगन है सबसे हिरानी वाली बात ये है कि जिस चैनल में ये खबर चल रही है वो अडानी ग्रूप का है महुवा ने आगे बोला मेरे खिलाफ उसी बिजनसमन पर पैसे की बदले सवाल पूछने का आरोप लगा है वही बिजनसमन एथिक्स कमीटी की गुपनी दस्तावेजों को एकसेस कर रहा है